Hello friends, welcome to online free study Friends, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Importance Government Schemes जो की रहेंगी 2019 की यह Part 1 है इस वीडियो में हम जो है Government ने जो भी किशानों के लिए Schemes लेके आए हैं वो Schemes देखने वाले हैं इसके बाद then हम जो रहेगी अगली वीडियो जो रहेगी उसमें Digital India, Slated यतने वीडियो रहेंगी जितने भी Schemes रहेंगी उनको हम cover करेंगे then हम इसमें आपको इस वीडियो में नहीं, इस वीडियो में जो है आपको MSQs भी कराएंगे और कुछ important चीए हैं, दिखिए exam में आपसे government scheme के बारे में, अगर आप RRB, NTPC, SSC bank की तयारी कर रहे हैं तो आपसे मुक्यत तर तीन चीज़े पूची जाएंगे पहली चीज कि scheme जो है वोई किस government ने जो है government लेके आई है या फिर ये किस government के द्वारा scheme घोशित की गई है announce की गई है second चीज़ आपसे date पूची जा सकती है इसका उद्देश पूचा जा सकता है ये तीनों चीज़ें आपसे पूची जाती है इन तीनों चीज़ों में से ही हम कुछ ये चीज़े हम यहां से पढ़ने वाले हैं और इतना भी इसके लिए data है परयाब तो data है वो इस वीडियो में आपको मिल जाएगा बागी हम चीज़ें इसमें important ही देखेंगे लेकिन इसमें और भी चीज़ें लिखी हुई है चो कि आप आराम से पढ़ सकते हैं चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को और इस वीडियो को पूरा अंतक देखेंगे स्टार्ट से लेकर अंतक जिसे किया आपको सारी चीज़े समझ में आए देन आप MSQS लगा पाएं चलिए फ्रेंट्स पहली जो है स्कीम है किर्शक बंदू योजना किशक बंदू योजना बेशिकली पच्छिम बंगाल द्वारा जो सरकार थी यानि कि ममताब एनरजी की सरकार थी उसने जो है जनवरी में लेके आई थी योजना थी ठीक है और ये मेंली किसानों के लिए थी कॉलकत्ता अगर आपसे पूछ लिया किस कॉवर्मेंट या किस राज्य के द्वारा लाए गई तो ये कॉलकत्ता के द्वारा लाए गई ममताब एनरजी ठीक है तो यहाँ पर पच्छे मंगाल आ जाएगा पच्छे मंगाल सरकार द्वारा ठीक है और खाँ पर इस योजना का घोशना हुई तो ममताब एनरजी ने इसकी भोशना करी कॉल काता मैं ठीक है यह किसानों के लिए करीगी थी इसमें 5-6 रुपे दिये जाएंगे दो मंत की किस्तर है दो 6-6 मंत में दो किस्तर मिलेंगी आपको एक पहली मिलेगी आपको खरीब की जो होगा उस सीजन में उसके बाद देन मिलेगा आपको रवी के सीजन में धाइड़ी है करके आपको यह जो है इसमें पैसा आपको मिलेंगे टूटल मिलेगा 5-6 रुपे आपको प्रती एकड़ जोगा बर्स में प्रती एकड़ जो रहेगा वो 5-6 रुपे में लेगा ठीक है यह योजना की मुख्य बिंदू थे बाकी अब यहाँ से पढ़ सकती है बहुत सरी सी चीज़े लेखी है जो आपको इंपॉर्टन है एकड़ास में आ सकती है लेकिन इन तीनों चीज़ों मैंसे ही जातर आती है अगला देखेंगे कालिया योजना अभी कालिया योजना जो है उड़ीशा गवर्मन्ट लेका है उनके मुख्यमंती नबीन पटनायक द्वारा 21.12.18 को यह यह योजना जो है लाए गई ठीक है इसमें है क्याची इसमें जो है छातरवती दी जाएगी उनको यह बित्ते साहता प्रदान की जाएगी कालिया योजना के तहट जो है सरकार जो पांच जो पांच परकार के लाब प्रदान करेगी कैसे पांच राप ठीक है तो यहाँ पर लिखे हुए है ठीक है तो यह यह योजना के तहट जो राजर राजे सरकार रहेगी वो 92% किर्षक को कवर करेगी ठीक है इसमें जो है दस हजार करोड रुपए की राशी जो है मंजूरी कर दी गई है और इस राशी को अगले तीन बर्सों में बैग किया जाएगा ठीक है ये कुछ important points थे यहाँ आप देख सकते इस योईना के तहरे 5 रुपए की दर से खरी तथा रभी सीजन के लिए प्रतेख परिवार को 10 रुपए बित्ते साहता दी जाएगी यहाँ पर भी आपको जो चीज लिखी है 5-5 रुपए से करके दी जाएगी खरीब में फिर रभी में किस के द रठारा फरबरीद रठारा इस परका तो आप से यह पूल सकता है ठीक है तो यह कहां की योईना है कालिय योईना यह कालिय चात्रवती योईना जो है कालिय योईना करके आता है लेकिन कालिय चात्रवती योईना करके आगा तो आप यह समझ जाओगे कि यह एक्शल में च के उर्ख किया है ठीक है तो यह है मधड़ेश्की योजना ठीक है इस में करें 50,000man kproduka की किशान करज के माफिये योजना है यह इस योजना का नाम मुक्यमंध्रीего किसान माफिये योजना कर दिया नाम झा इस योजना में सरकार 55 الاक जो किशान होंगे उनको लाव देगा उनको यह सारी चीज़े जो है प्रवाइट करेगा इसमें होगा क्या इसमें दिखिए इस योजना के तहट जीएस्टी इस योजना के तहट यह जीएस्टी के लिए पंजिन तता आयकर भरने बाले किशान इस योजना का लाव नहीं उटा पाएंगे जो किसान होंगे अगर उनके पाद जियस्टी पंजिन है और आयकर वह भरती हैं तो इसका लाव वहलुक नहीं उठा पाएंगे ठीक है राजे की केविनेट ने 5 जन्वरी को यानि 5 जन्वरी 22 को 55 लाग किसानों को रिन मुक्ति के लिए मंजूरी दे दी है ये इतना इसमें से चीज़े थी जो इंपॉर्टन रहेंगी आगे पढ़ेंगे सूर्य शक्ति किसान योजना ये सूर्य शक्ति किसान योजना क्या है यह एक गुजरात द्वारा चलाए गई किसके द्वारा रूपानी के द्वारा ठीके तो ये जो है गुजरात सरकार के द् बटाने के लिए इसको बिजली के समझया को समधान करने के लिए हैं यह इसमें होगा Sần पैनल लगाए जाएंगे सूनर पैनल जो है किसान को लगाने होंगे और वो किशान जो है जो सूलर पैनल लेगा उस पर सबसेटी दी जाएगी 26 फीसदी जो पिजली जो रहेगी देखे उर्जा जो उर्जा मंत्री है सौरब पटेलना बतायाएगी आम तर पर जो किसान होते ह है वो 26% ही बिजली का उप्योग करेंगे बाकी जो उप्योग रहे गा वो जो उप्योग रहेगा बाकी जो बिजली बचेगी इकीसान उस बिजली को बेच भी सकते है गोर्मेंट और पूछले जाएं कि सूर्य सक्प्ती किशान जोजया किसान जो अपनी बजली दे सकता है यहा नहीं बेगे तो सुलर पैनल से जो एक जो है यह है राज सरकार जो है सबसेटी दे ङुए इस पर कुछ इमपॉर्टन पॉइंट्स है भो देख लेते हैं झृड़नों को बिना कोई कि लब्ली कानेकशन के लिए मुफ्त में बिजली मिल सकेगी, सबसे important point तो यही है इस विजना के मताबिक खुद से बनाये गई बिजली को किशान सरकार को बेच भी सकती है, ठीक है सरकार दोर इन किशानों के किशानों से बिजली साथ रुपए प्रति यूनिट के दर्द के हिसाब से ली जाएगी ठीक है, solar panel से उत्पन होने वाली केवल 26% बिजली जो होगी किशान ही यूज़ कर पाएंगे, जातर नहीं यूज़ कर पाते हैं, लगर देखा जातो 26% ही यूज़ कर पाते हैं और बाकी 74% बिजली जो है वे वीज़ सकते हैं सरकार को इसमें देखी 175 MW बिजली प्राप्त होती है प्रतीवर्ष कितनी होगी 175 MW बिजली प्राप्त होगी ठीक है, बाकी points जो है इतने आदा important नहीं, यह आप परण सकते हैं आराम से आगे देखेंगे इसमें एक चीज है, देखें important चीज और रहे गी है, इसमें 60 फिसदी रकम जो होगी सबसिटी की वह government देखी, सरकार देखी 35 फिसदी जो है वह उन्हें कर्ज लेना पड़ेगा मतलब उनको अपने ओर से लेना पड़ेगा किशानों को, अगला देखेंगे इंद्रा ग्रह योती योजना, यह क्या है यह कमलनाथ द्वारा लाए गई है, कमलनाथ मतलब मद्द प्रदेश की योजना है इंद्रा ग्रह योती योजना ठीक है, इस प्रदेश की इसकी गोशना जो है फरवरी 2019 में की गई थी, इस योजना के तेत्राज के मूल निवासी को बिजली सबसिटी रेट में मिलेगी, देखिए फ्रेंड ये एक्ट्वल में क्या है, ये थोड़ी सी जो आपने सुना होगा संबल योजना ये सरल योजना जो थी उसको ही अटा कर दिया गया, ठीक है अब इसमें है का 1 अपरेल 2019 इसको ये आदिकारिक रूप से लागू करी गई है, ठीक है इसके अबजेक्टिया उद्देश क्या है इंद्रा जोती ग्रह योजना जो है इंद्रा ग्रह योती योजना का मुख्य उद्देश मदब्रिज में रहने वाले लोग जो है बिशेश रूप से गरी परिवार को बिशली सस्ते दाव में मुहिया कराना है ताकि वे बिशली का जो है बिल कात्रिक भार जो है उन पर ना पड़े और बिशली का बिल भर पाए ठीक है, और मुख्य ता क्या थी इस चीज में, देखे, मुख्य चीज क्या थी जो लोग देखे, एक इंपॉर्टन छी यहां पर यह थी कि संबल योजना जो होई थी इसके बिफल होने के बाद यह योजना लाए गई है जिसमें क्या होता था संबल योजना में कि बहुत सारे फरजी बाड़े हुए जिनके 1000,000 उनिट बन रहे थी तो आपको उन सारी यूनिट का आपको बिल देना होगा ठीक है, जो according to कितने आपका जो यूनिट पर यूनिट है आपके एरिये में कितना रुपह पर यूनिट चल रहा है वो उस पर डिपेंड करेगा ठीक है, यह सारी चीज़ें है इसमें ज़्यदा important चीए मैंने बता दी है वो ही आपसे पूचे जाएगा अगला देखींगे, मुख्य मंत्री किसी आशिरवाद यूनिट तो यह है launch की गई किसके दारा रगूबर दाश के दारा ठीक है, launch date थी 21.11.18 यह जो जो है, जारकंड की मुख्य यूजनाओं मैं से एक है मुख्य मंत्री किसी आशिरवाद यूजना फिलाल में जो है, जारकंड में ही अभी काररत है यह यूजना ठीक है, आगे चलकर हो सकता है और भी प्रदेशों में यह की जाए तो इस यूजना में क्या है जो खेती करने के लिए बित्य साथा दी जाएगी 5 शेर रपय की, कितनी? प्रती एकर 5 शेर रपय दी जाएगा, ठीक है एक है, लिए और बित्य बत्य पाने के लिए अधिक तम 5 एकर जमीन होनी चाहिए यूजना के शहएग 45 एकर किशी भुमी को दिये जाएंगे ध्यान दीजेगा ठीक है और बित्य सायता के को प्रतेक्षिलाब जो है डी वीटी मोड से दिया जाएगा ठीक है इसमें क्या भी इसका लक्ष क्या है इसका जो इसकी योजना के खरीब सीजन में बित्य बढ़ 2220 के सिरू होगी 2220 में सिरू हो चुकी है देखिए योजना का अधिकार जो कारेवन आगामी राज सरकार ही करेगी और पर योजना में कुल 2250 करोपय ही खर्च होंगे और लगबग जो है बाई जी समलव 76 लाग जो किसान होंगे इससे इलाबावन बित होंगे मुक्यमंत्री किशि सम्ब्रदी योजना का उदेश ही क्या है? इसका योजना का उदेश क्या 2224 तक किसानों को जो है किशानों की आयहाएव वेदुगना करना है ठीक है DVD के माध्यम से प्रती वर्स 5 है रुपए जो है अधिकतम 5 एकड तक की जमीन के लिए दे जाएंगे इसमें पात अर्ता या फिर योगयता की बात करें तो राज के छोटे और सीमांत किशानों को ही दी जाएगा अधिकतम करसी भूमी 5 एकड होगी योजना की कोई नियुनतम सीमा नहीं होगी ठीक है चलिए अगला देखेंगे मीठी करसी योजना मीठी किरसी हुजने क्या भी देखे आपने हरित करांती सुनी होगी ठीके मीठी करांती है ठीके हरित करांती सुनी होगी ठीके दुखद करांती है नेली करांती है इसके बाद ये सारी करांती के बाद एक करांती का बात हो रही है वो हो रही है मीटी करांती के बाद अब ये जो मीटी करांती क्या है ये लेटर है सहद से जो मद्यमक्यों के पालन होता उससे लेटर है आप से पूचा जा सकता है ये है किस से लेटर है मदमक्की पालन से है गाय पालन से है अलग अलग चीज़े पूचे आ सकती तो यह मदमक्की पालन से है तो यह जारकन के द्वारा लाए गई जारकन सरकार के द्वारा लाए गई है 22 तक इसको बिकसित राजो की स्रेडी में रखा जो है इसको बढ़ावा देना है मतलब जो मीठी करांती है जो मदमकी पालन है उसको बढ़ावा देना है इसका उद्देश मुक्ति उद्देश है इसके और कुछ उद्देश भी है इसको बच्चों को कॉपरेशन की मुक्ति दिलाना भी इसका एक उद्देश है गुलबक्ता जो इसमें शेहद की गुलबक्ता का अच्छा उत्पादन करना भी इसमें एक जो इसकी उत्देश है ठीक है तो यहाँ पर ये कुछ चीज़ थी 30% भूमी पर आरक्षित है जो सेद उत्पादन के लिए सबसे उत्पन संसाधन है देखिए लगबग जो आपका जहरकन है उसमें 30% भूमी जो है अक्छा दित मतलब सहर जो है वो उत्पादन करती हो महतपूर्द संसाधन है यहाँ तो देखिए यहाँ पर क्या कैछीज़ ज संक्या में है जो की मद्मक्की पालन की द्रश्टी क्योंड से अच्छे होते हैं इसलिए जहारकन में मद्मक्की पालन को प्रोजसाहन दिया जा रहा है आगे देखेंगे कलेश्वरम, गोदावरी, लिफ्ट परियोडिना यह क्या है यह बहुत ही इंपॉर्टन है और तीन सरकारों ने मिलकर ठीक है यानि किस कौन कौन सरकार तेलंगाना अंदरप्रदेश और महराष्ट की सरकार यानि की तेलंगाना के कौन यहाँ पर चंदसेकार रहा है और यहाँ पर अंदरप्रदेश के कौन सीम है जग महान सिंग रेड़ी और महराष्ट की कौन है है ठीक है 21 जून को कलेश्वर प्रियुज़ना के लिए तयार जोर पर दिया जा रहा है तिलंगाना के मुख्मती मान नहीं है क्या नाम है इनका केसी यार मेदी कर रड़ी जो है अगला देखेंगे इस में प्रियुज़ना जो है वो सेचाई से लेटर है से लेटर है प्लस जो अठारा वहाँ पर जिले पड़ेंगे उनसे लेटर भी है मतलब वहाँ पर पानी पहुचाया जाएगा ठीक है आपसे अगर पूछा जाए किस किस चीज़ से लेटर है तो ये बात तो पानी की दिक्कत को खतम करने के लिए हैं, दूसी चीज़ है सिचाई की दिक्कत को खतम करने के लिए हैं, तीन राजों में यह योजना जो है चलाई जाएगी, तीन राजों की योजना जो है कलेशवर गुदावरी, देखे किस पर जो कलेशवर गुदावरी लिफ् ज़िदा famous जो कह सकते हैं इसको यून्या को तो तेलंगाना सरकार द्वारे यो है रायते बंदू यो है रायतु बंदू है रायतु नहीं हो रायतु बंदू है तीके यूनल आए गई इसमें क्या होगा रभी और खरीब के मौसम में भूमी मालिक को चार हैर रुपए प्रतियकर दिये जाएंगे ठीके उनके लिए बिसेश पास्वुक भी जारी की जाएगी इस पैसे के लिए तीलंगाना के मुख्य मंत्री कोई है चंदसेकर राओ ठीके गवर्नर कोई है ईस लश्मिनर से मैं राओ इनके लिए अत्रिक भार दिया गया इस चीज का तो यह कुछ मुक्य चीज थी रायतबंदू के लिए अगर हम बात करें वील डिगरी योईना की नैक्स योईना हमारे पैस वील डिगरी योईना तो यह क्या है बही किसके दौरा लाए गई यह गुजरात सरकार के दौरा लाए गई ठीक है जो लड़कियों के जर्म फ्रेंट दीखी गुजरात बहुता क्या है जो एक से लेकर आड़ भी तक तो लड़कियों के स्टेंथ जो रहती है स्कूल में अच्छी रहती है छात्रों के स्कूल डाहती है लेकिन आठ से लेकर दस्वे तक आते हैं बहुत कम हो जाती है ठीक है इस चीज़ को देखा जाए तो इस चीज़ को बढ़ागवा देने के लिए भी यह जो है योजना लाए गई और लड़कियों की जन्म जो है मिर्तिव दर में कमी लाने के लिए जन्म दर बढ़ाने के लिए उसको भी लाया गई ठीक है तो इसमें योग्यता क्या क्या कोई ही मिलेगा परिवार की सालाना आए दो लाक से कम होनी चाहिए तभी आपको यह है इसकी युजिना का लाब मिलेगा अब इसमें देखें कक्षा एक मैं नामंकन अगर आप करवाते हैं तो चार रुपए मिलेंगे कक्षा नवी में जैसी है आपकी बालिका पहुंसती है तो उसको 6,000 रुपए मिलेंगे अब 18 बर्स की अगर आयू प्राप्त करती है बच्ची ठीक है जो बालिका होगी उसको एक लाक रुपए दी जाएंगे ठीक है तो यह important था कि गुजरात के मुक्यमंत्री कोने बिजारुपानी एक चलाएगा एक अभियान है ठीक है यूजना नहीं एक अभियान ही कहेंगे एक नागरिक एक पेड़ अभियान है ठीक है तो यह जो है मिगाले सरकार ने राजे में जादा पेड़ लगाने के लिए एक जन अभियान शुरू किया है इस योई नाम है अवियान का जो आगाज विश्व परेवरन दिवस यानि कि 5 जून पर 5 जून को किया गया ठीक है तो यह जो है यहाँ पर important ही हो जाता है कि यह किस सरकार के दोरा अवियान चलाएगा तो यह चलाएगा मेगाले के दोरा कब चलाएगा 5 जून 5 जून को परेवर दिवस को ठीक है आपसे यह तीन चाहँ चीज़ सकते हैं जो important हैंगे अगला देखेंगे save green stay clean save green stay clean जो है किस government के दोरा लाएगा तो यह लाएगा पशिम बंगाल सरकार के दोरा ठीक है पशिम बारकार सरकार के दोरा जो हर्याली के संदक्चोन और परेवरन को स्वच्च रखने के लिए इसको लाएगा इसके जागरुकता को फैलाने के लिए देव बित्रन करेगी ठीक है पशिम बंगाल के सीम कोने ममतावेन जी है ठीक है और यहाँ पर राजपाल कोने जगदीज धनकड ठीक है चले next देखेंगे हम अम्रत योजना अब अम्रत योजना क्या है करनाटक के मुक्रमंत्री है HD कुमार स्वामी इनके दोरा वेंगलूर में एक जल संरक्षन योजना जिसका नाम है अम्रत योजना जो है वह सुरू की गई है प्रारम की गई गामी विकास और पंचात राज भिवाग दोरा बैंगलूर में डॉक्टर भीम राम बेटकर भवन में एक समारो में आज़ुत किया गया यह थोड़ा इंपॉर्टन प किया गया यहाँ पर इसको अनौश किया गया ठीक है योजना में लोगों को पानी के संरक्षन का महत्व के बारे में जाग्रूप किया गया इसको बरवात ना करें ऐसा कहा गया इसके तरीके इसको कैसे जो है सेफ किया जाए बो बताया गया सरकार ने ध्वहरणी इसको जल बर्स गोशित भी किया है राजस सरकार जो है देरन इसको जल बर्स भी गोशित किया है ये पॉइंट आप ध्यान दिजेगा अगर आपसे पूछ लिए करनाटक जो है कौन सा राजस ने जो है जल बर्स गोशित किया है देरन इसको जल बर्स गोशित किया है तो वो करनाटक सरकार है, ठीक है, गवर्नाट, गवर्नमेंट है, करनाटक की राज़ानी आपको इस पता है, वेंगलूर है, CM है, SD, कुमार स्वामी अभी बताया, ओके राजपाल है, बजु भाई, बाला, ठीक है, चलिए अगला गूशें देखिए, वन फैमिली, वन जॉब अब यह क्या है, फ्रेंट, देखिए, यहाँ पर एक्शल में है क्या, यह बहुत ही महत्पूर्ण और बहुत ही इंपॉर्टन है, पच्छी जो है, सिक्किम गोवर्मेंट जो है, यह लेके आई है, पबन चामलिंग के द्वारा यह यूजिना लाए गई है, यह इंपॉर् या राइस्थान, या फिर राइस्थान के इलाबा फिर 36 बगरा या इशारकण में लेके आए, तो बहुत बड़ी योजिना हो गई है, और ऐसा करना पॉसिबल है या नहीं, यह आगे देखा जाएगा, लेकिन सिक्किम में ऐसा कर दिया गया है, पबन चामलिंग के द्वा फैमिली, वन जॉब, ठीक है, इस योजिना के अनुसार, जिस परिवार, परिवार के लोग जोंगे, सरकारी नौकरी के योगे हैं, उनके पास सरकारी नौकरी नहीं है, विस योजिना का लाव उटा सकी है, देखिए ऐसा नहीं है कि इसी मालिक जो व्यक्ति, सरकारी तो यह पॉसिवल्टी से, अगर ऐसा नहीं है तो वहाँ पॉसिवल्टी नहीं है, ठीक है, इस परिकार के कर्मचारियों को पांच वर्स बाद जो होगा, उसको नियमित कर दी जाएगा, इसमे एक और चीज है, एक पॉलिसी है, पांच वर्स आपको काम करना पड़ेगा, देन आप पर्मनेंट होंगे, ठीक है, एक संबीदा टाइप का होता है न, उस पिरकार का, ठीक है, अगला देखेंगे, यूवा सौभी मान यूजना, तो यूवा सौभी मान यूजना क्या है, किसने चलाई, ये फिर से कमलना सरकार्ना दोरा चलाएगे, मद्ध देश सरका चलाएगे, यूवा सौभी मान यूजना की घोशना की है, इसका उदेश जो रहेगा, वो आर्थिक रूप से कमजोर बर्ग के बेरोजगार, यूवाओं को रोजगार उपलप्त कराना है, बस इतना हमें पॉइंट याद रखना है, क्योंकि ये कभी भी पूचा सकता है, क कवलनात जो हैं लेकर आएगे, इस यूजना के मुख्य बिंदू या बिशेष्था क्या है, दो के इसमें से पहला बिंदू तो मैंने बता दिया है आपको, ठीक है, दूसरा बात करेंगे, जो सहरी चेत्रों में कमजोर आर्थिक बर्गों के यूवा रहे हैं, उनको सौ द आगे देखेंगे, आचल अम्रत यूजना, आचल है वो, आचल नहीं है, आचल अम्रत यूजना, अब ये क्या है, अब ये बहुत important है, और आइधिंक ये पूरे देश में होना चाहिए मेरे सबसे उत्रागंड में है, तो इस यूजना में क्या है, आगनवाली में, उनमें 7 मार 12 को इस यूजना का उद्गार्टन किया है, देखें, इस में क्या होगा, इस आचल अम्रत यूजना के तहत उत्रागंड सरकार योगी, 20 एर आगनवाली में, सब्ता में 2 बार, जो है, 2.5 बच्चों को 100 ml उपलब करागा, देखें यहाँ पर, देखें क्या होत है, 3 साल से लेकर, 5 साल तक के बच्चे रहते हैं, ठीक है, बदर 3 साल से नहीं, रहते तो, 6 महीने या 1 महीने दो महीने के इस बच्चों का भी नाम रहता है, लेकिन जो रहेंगे, अगर मान लेजे, 3 साल का एक है, और 3 साल का एक है, तो यहाँ पर 6 बन रहा है, ठीक है, तो फ्लेवर्ड मीठा यानि की दूद पाउडर भी दिया जाएगा फ्लेवर्ड मिलक जो है वो दिया जाएगा ध्यान दीजेगा यह इंपॉर्टन है और यह जो गवर्मेंट है पहले एक ची बता दो एक लेकि एक आपको आंगन बारी का पहली बता दूँ यह नोंने जो है आं J app में बहुत सारे अंगन बारी है वाडल 22 मतलब जो बार्ड रहते हैं यानि की जो एक बार रहता है थीक है उसमें खाजर बार्ड वी दिया बहुत अचछा丹र काम कर रहे रहे और जो वहाँ पर बच्चों की हेल्ड है वो हेल्ध को लेकर बहुत positive रहते हैं और health के लिए जो कहते हैं हर बीक में जो है हर बीक या 15 दिन में एक पूरी survey होती है और पूरा डेटा collect करते हैं ठीक है तो अभी MP government तो अच्छा है कर रही अब देखते हैं उतराखन कैसा कर पाती है ओके इस अमरत समाप्त कर दी जाएगा लगबख समाप्त जाएगा अगर ध्यान दी जाएगा समाप्त ही हो जाएगा ठीक है चलिए आगे देखेंगे कौन से mission है भई कौन सा है अब जागया commission बुनियाद अब mission बुनियाद क्या है तो देखिए यह बहुत important है आपने सुना होगा कि जो दिल्ली government है यानि कि यो केजरी बाले वो अलग-अलग चीज़े लेके आते रहते हैं ठीक है आपको यह भी पता होगा कि दिल्ली government बहुत अलग-अलग चीज़े चलाई यह से कि data उन्होंने free दिया ठीक है बहुत चीज़े उन्होंने करी है यानि कि दिल्ली में बिजली सस्ती कर दी पानी सस्ता कर दी है बहुत सरी चीज़े वो लेके आए ठीक है तो उन्हीं में से एक और mission है जो है mission बुनिया तो यह क्या है यह बच्चों के लिए है ठीक है, बच्चों की शिक्षा से जुड़ा हुआ है दिल्य सरकार ने राज और नगरपाले का चाले थे, इसकूलों में जो नगरपाले का और गवर्मेंट स्कूल रहते हैं, उनकी बात करें, चले इस सकूल में पढ़ रहे बच्छों को सिखाने के कौशल मैं सुधार के लिए जो है मिशन यानि की मिशन मुनियाद जो इसका सुरुवात की सी गोशना करी है यह गोशना उप मुक्य मंत्री मनीश शिशोदियानाने की कारिकरम के तहट जो अप्रेल से जून तक दिली नगर निगम MCD कहते हैं स्कूलों में कक्षा तीन से पांच के लिए चलाया जाएगा और सरकारी विद्यालों में छे से आठ के लिए चलाया जाएगा बच्चों का बिशेश मिशन जो रहेगा बुर हैगा कक्षाओं के अंतरत पढ़ाने के इस तर को आकलन भी किया जाएगा यानि कि मॉल्टरिंग भी किया जाएगी तो इस में एक चीज important है भई आपसे पूछ लेजा आएगा इस मिशन में ऐक्चों में बच्चों को दिया क्या जाएगा इस मिशन में especially क्या होगा कहानी के माध्यम से बच्चों को कुछ चीह समझाएंगी कहानी जो होंगी कहानीयों के मादियम से पढ़ाया जाएगा इस परकाग निखरिफ लिया गया है के कहानीयों के मादियम से इनको समझाएगा इतनी सबसे बड़ी बात थी आगे देखें मुख्य मंत्री پरिवार सम्मान निदी योजना. यह बहुत important योजना और काफी इसका चार्चा होई तो देखी हरेना सरकार जो है मुख्य मंतरी मनुलाल कट्र द्वारा जो लाई गई चर्निकण में मुख्य मंतरी परिवार सम्मान निदी योजना का सुभाराम किया ठीक है यह मुख्य रूप से राज के किशानों के लिए रहेगी जो पांच एकड़ तक के छेतरों के साथ भूमी पर खेती करते हैं और पंद्रह है रुपय प्रती महास से कम की आएवाले परिवार होंगे यह जो इना 6,000 रुपय बर्सिक प्रदान की जाएंगे प्रतेक परिवार को एक सदसे को नामित करना होगा जो एक सदसे को आगे करना होगा उसका नाम जो है इस लिश्ट में रखना होगा ठीक है यह रासी प्रदान इसको उसी को प्रदान की जाएगी इस योजिनाग के दो सिर्णियों सामिल होंगे दो सिर्णियों के सामिल होंगे मतलब 18-40 वर्स के जो बैकती है ठीके हुए और 40-60 वर्स के बैकती है यह जो नाप प्रकृतिक मृत्यू पर 2,00,000 रुपए का बीमा सुविधा जो होगी वो प्रदान करेगी आकास्मिक मृत्यू पर 2,00,000 रुपए भी दी जाएंगे या फिर बिकलांग जो होगे स्थाई बिकलांग में 2,00,000 मतलब हर जगा 2,00,000 रिखेंगे और आंसिक बिकलांग ताम है जो रहेगा वे आपको 1,00,000 रुपए प्रदान करेगी कौन सी गवर्मेट है? हर्याना गवर्मेट है मनुहलाल कटर की है भई चलिए इसमें चन्ली कड़ इसकी राज़ा नहीं है मनुहलाल कटर इसके मुक्य मंत्री है और राज़ पाल की बात करें सतिंद्र नारान आ रहे हैं ठीक है? आगे देखेंगे अरुन्दती योजिना तो फ्रेंड अरुन्दती योजिना अक्शल में आसम गवर्मेंट की दोरा चलाए गई ठीक है? इसका नाम रख रहा है अरुन्दती योजिना इस योजिना के तहर जो कही बिवाद के समय लड़कियों को निशल को सोना दिया जागा थोड़ा सा जो है इस चीज में मैं जादा नहीं बूलूँगा लेकिन फिर भी ये दहेच के तोर पर सोना दिये जागा ठीक है? इस योजिना के तहद असम सरकार भिवाद के समय लड़कियों को एक तौला सोना देगी एक तौला सोना देगी अरंदोती योजिना के लिए असम सरकार ने 300 कर रुपया वन टिद्बी किये गए है इस योजिना का लावज उठाने के लिए बिवाद का पंजी करन बिवाद असम नियम कौन सा भई? 1954 के तहद कराया कराना मतलब अबश्यक है अगर यह नहीं कराया तो आपको एक तौला सोना नहीं मिलेगा अगर बस पूरी बात यही थी आगे दिखेंगे जीवन संपर की योजिना अब यह भी उडिशा के द्वारा चलाए गई उन्ना है नवीर पटना एक द्वारा राज में बिशेशू से कमजोर आदिवाशियों संभू के बीच जो राज सरकार की विकास और कल्याल कारी पहलों जो पहलों को है उसके बारे में जागरूत करना है तो इसमें क्या होगा इस योजिना में जो यूनिसेफ इंडिया के साथ साज़धारी में जीवन संपर्क के परियोजना की गोजना की है पटनायक द्वारा आदिवाशी मेला मेले के रूप में प्रशिद बार्शिक जो आदिवाशी है बार्शिक जो बार्शिक आदिवाशी मेला जो होता है उसका उधगाटन भी किया जाएगा उसका उद्गाटन जो है वो करेगी जीवन संपर्क के फोकस छेतर में कौशल बिकाद समुदाय को समुदाय को सितक बनाना सयोग करना और देश के 75 परतीशत 75 परतीशत समुदा आदिवाशी समुदाय है उनके समुदाय के बीच नवाचार सामिल होना समर्नावाचार जो है सामिल करना है तेरा बिशेष रूप से कमजोर बिकेश मतलब तेरा जो बिशेष रूप से कमजोर जो तेरा बा नंबर का जो है बिशेष रूप से कमजोर आदिवाशी समुदाय को उडिशा से जोड़ना है तो फ्रेंड ये जो जूजना है, जी बन सबर जूजना है, वो किस से जूड़ी है, आदीवाशी समुधाय से जूड़ी है, जिसको जागरू करना है, किसको जागुर करना उड़ी सरकार को किसने लेकर आई पटनायक जो है नमीन पटनायक दोरा ये लाई गई है ठीक है आगे दिखेंगे सुमित्रा यूजिना तो फैंड सुमित्रा यूजिना किसके दोरा लाई गई ये भी उड़ी सरकार के दोरा लाई गई ये इस पिरकाग इनिशिटिव अलड़ी MP गवर्मेंट, देखिए मैं बता दूँ, MP गवर्मेंट का बहुत पीछ है, लेकिन बहुत सरे जो है, अगर आप MP गवर्मेंट उठाके देखनें, जब सिवराई सिंग चोहां थे, मैं यह नहीं कहूंगा उनकी जो बढ़ाई कर रह पचाथ से साथ योजना उसके अंतरकत हैं, तो यह जो है नेश्वल का नेत्र जाच होगा, अप्चार होगा, चिसमा प्रदान किये जाएगा, उडिशाय राज के मुख्य मंतरी नवीन पटनायक ने, राज के सभी नागरिकों की आँखों की देखवाल करने के लिए सुमि नेत्रों से सभी लोगों से जो रहेगा, देखिए सभी लोगों की नहीं मताएंगे, यहाँ पर जो उडिशा हरकार हैंगी, वो इसको लोगों की छात्रों को निश्वलक एक नेत्र देखवाल कारकरम चलाएगा, ठीकिए, और इसका जो है लक्ष के कब तक हैं, दुयार त सरकार के द्वरा लाएगा, 95 लाइक परिवारों को निश्वलक जो है लेडी बल्प दिया जाएगा, उके, इसका नाम जो रहेगा, वो अमा घरे लेडी रहेगा, ठीकिए, ओडिशा सरकार द्वरा लाएगा, इस योजना के लावारती रास्टिये खाद सुरक्षा अधिन तथा राजखाद सुरक्षा दिनियम में सामिल लोग हैं, ठीकिए, यह जोजना का कारेविन ओडिशा पावर ट्रांस्मिशन कॉर्परेशन लिमिटेट द्वरा दिया गया है, ध्यान दीजेगा, यह इंपोर्टन है, एक्जामा पूछा सकता है, इस जोजना का लाव उठ द्वरात के लिए Biometric प्रामानी करन आवश्क है, देखें जो जगए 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 जो राशन बितरन होता है, हर पर जो देन पावा पर दीे जाएगे, और एक प्रामानी करा है वहाँ पर ड आपको बिलेंगे प्लस आपको कुछ important points मिलेंगे अब इसके बाद आपको आट हो जे जो रहेगी वो आएगी जीके की वीडियो जिसमें आपको रेल बे जीके और important जीके मिलने वाला है और daily 9 बच के 15 मिट पे आपको एक वीडियो मिलती है जो की मिलती है current affair की current affair जो हम पढ़ रहे है daily basis पर ठीक है daily basis पर इसका मतला में daily नहीं पढ़ रहे है भई हम पढ़ रहे है January से start किया हमने February तक खदम कर दिया है जनबरी फरवरी खदम कर दिया है कल से start करने वाले March जो वीडियो को अटेंड करिएगा 9 बज़े के बाद वीडियो मिल जाएगी आपको तो friends अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी please like करेगा, share करेगा, subscribe करेगा thank you friend watching this video और best आपके exam के लिए आपके result के लिए